हेलो बच्चों, आज हम सारे असाइनमेंट्स अच्छे से समझने वाले हैं, लेकिन लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि लास्ट में मैं इंग्लिश का असाइनमेंट समझाने के साथ साथ आंसर के साथ उसको पूरा सॉल्व करवाऊंगी। अगर बाकी लेसन्स का भी आपको, मतलब कि बाकी सब्जेक्ट्स का भी अगर आपको आंसर चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
जैसे कि आप देख रहे हैं ये हिंदी का असाइनमेंट है। सबसे पहला आ, इसमें हमको ट्वेंटी नंबर का प्रोजेक्ट दिया गया है। तो इस असाइनमेंट में सबसे पहले क्वेश्चन में दिया गया है वह है शोण और नर्मदा का प्रणय कथा को लिखिए। ये थ्री नंबर्स का है। फिर सेकंड क्वेश्चन में है दिए गए पद्यांश का संदर्भ प्रसंग व्याख्या सहित साहित्यिक विशेषता लिखिए। ये चार अंक का है। देखिए छोटा सा पोयम दिया हुआ है। तीसरे प्रश्न में दिया है बादल को घिरते देखा है कविता के प्रकृति चित्रण का आप चार बिंदुओं में वर्णन कीजिए। ये चार अंक का है। चौथे प्रश्न में लिखा है अमरकंटक ने नर्मदा को जन्म देकर भारत को वरदान दिया है, ऐसा क्यों कहा गया है? कोई चार तर्क देकर अपने विचार लिखिए। ये फोर मार्क्स का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपने अमरकंटक की यात्रा की है? आप अपने मित्र को अमरकंटक के प्राकृतिक दृश्यों का वर्णन करते हुए एक पत्र लिखिए। यहाँ हमारा हिंदी का असाइनमेंट कंप्लीट होता है। अब हम नेक्स्ट असाइनमेंट देख लेते हैं। तो ये है मैथ्स, मैथ्स का असाइनमेंट। चलिए इसको भी एक एक करके क्वेश्चंस को समझ लेते हैं। इसमें प्रश्न पहला दिया गया है यदि भाजक तीन एक्स का घात दो माइनस दो एक्स प्लस दो भागफल एक एक्स प्लस वन तथा शेषफल तीन है तो भाज्य ज्ञात कीजिए। ये तीन अंक का है। इसको इंग्लिश में भी मैं बोल देती हूँ। If divisor is three x square minus two x plus two, quotient is x plus one and remainder is three, then find the dividend. Next question है यदि वर्ग समीकरण नौ एक्स घात दो माइनस के एक्स प्लस सोलह इक्वल टू ज़ीरो के मूल समान है तो के का मान ज्ञात कीजिए। Find the value of k in quadratic equation 9x square minus kx plus 16 is equal to 0 if roots are equal. यदि वर्ग समीकरण के मूल छह धन वर्ग मूल पाँच और छह ऋण वर्गमूल पाँच है तो वर्ग समीकरण बनाइए। Find the quadratic equation whose roots are 6 plus root under root 5 and 6 minus under root 5. Next question, के के किस मान के लिए दिए गए समीकरण निकाय 5x minus seven y minus five equal to zero और 2x plus k y minus one equal to zero का अद्वितीय हल होगा। For what value of k system of equation 5x minus 7y minus 5 is equal to 0 and 2x plus xy minus 1 is equal to 0 have unique solution. Next question, समीकरण हल कीजिए x plus 1 बटे x minus 1 minus x minus 1 बटे x plus 1 is equal to 5 upon 6. Solve the equation x plus 1 upon x minus 1 minus x minus 1 upon x plus 1 is equal to 5 by 6. बच्चों, अगर आपको मैथ्स के असाइनमेंट का भी सॉल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको मैथ्स का सॉल्यूशन भी बता दूंगी। नेक्स्ट आते हैं, अब साइंस सब्जेक्ट का असाइनमेंट देख लेते हैं। साइंस असाइनमेंट का पहला क्वेश्चन है, पीएच का पूरा नाम लिखकर दैनिक जीवन में महत्व बताइए। कारण बताइए कि मुंह का पीएच 5.5 से कम होने पर दांत खराब होना क्यों शुरू हो जाते हैं। Write full form of pH and importance of pH in daily life. Give reason why does tooth decay start when pH of mouth is lower than 5.5. Next question, वह ताप ज्ञात कीजिए जो सेल्सियस व फ़ारेनहाइट में समान हो। तीन अंक का है, find the temperature which is same in both Celsius and Fahrenheit scale of temperature. तीसरा प्रश्न है, चालन, संवहन और विकिरण को अपने परिवेश के उदाहरण से समझाते हुए दो अंतर स्पष्ट कीजिए। चार अंक का है, explain the conduction, convection and radiation with the help of example from our surroundings and give two differences between them. Next question है, निम्नलिखित यौगिक में अम्लीय मूलक व क्षारीय मूलक अलग कर आवेश सहित लिखिए। A C U S O four, B C H three C double O N H four, C M G C L two, D K N O three, E C A O H two. Separate acid and alkali radical from the following compound and write them with their charge. Next question, Charles Darwin द्वारा सफर के दौरान किए गए महत्वपूर्ण अवलोकनों का वर्णन कीजिए जिससे उन्हें जीवों का सिद्धांत प्रतिपादन करने में मदद मिली। Describe main observations any five of Charles Darwin during journey from which he predicated theory of evolution.
सामाजिक विज्ञान का assignment, assignment of social science. चलिए शुरू करते हैं। सोशल साइंस का, सामाजिक विज्ञान का पहला प्रश्न है, प्रतिदिन के कचरे का दोबारा उपयोग किस प्रकार कर सकते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। चार अंक का है। Explain how can reuse everyday waste with examples. प्रश्न नंबर दो है, क्या विद्युत उत्पादन के लिए हमें कोयले पर निर्भर रहना चाहिए, इसके क्या-क्या विकल्प हो सकते हैं? Should we depend on coal for electricity generation, what can be its options? ये भी चार अंक का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीकरणीय संसाधन और अनव अनवीकरणीय संसाधन में क्या अंतर है? चार अंक है। What is the differences between renewable resources and non renewable resources? प्रश्न चार, उद्योग की स्थापना के लिए कौन-कौन से सार्वजनिक हित को ध्यान में रखा जाना बेहद ज़रूरी है? Which public interest is important to keep in mind for the establishment of the industry? ये भी चार मार्क्स का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आपको अपने स्कूल के विकास के लिए संकेतक बनाने हों तो उसमें आप क्या-क्या रखना चाहेंगे, अपने विचार लिखिए। If you want to make indicators for the development of your school, what would you like to put in it, write down your thoughts.
Next आते हैं हम assignment संस्कृत का। तो संस्कृत का assignment कुछ ऐसा है, संस्कृत मेरी थोड़ी ज़्यादा ही अच्छी है इसलिए मैं इसको पढ़ नहीं रही हूँ। मुझे संस्कृत पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है, सॉरी, ये मैं बोलना चाहती हूँ, तो इसे आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा बच्चों। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट मेन मुद्दे पे, यानी कि इंग्लिश का assignment. हम पूरी तरीके से इसको डिस्कस करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे और आगे समझेंगे कि आंसर हमें कैसे लिखना है। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ कि ये assignment आपको एक हफ्ते के अंदर, एक हफ्ते के अंदर अंदर स्कूल में प्रोजेक्ट फाइल में लिख के अपने रिस्पेक्टिव टीचर्स को जमा करना है। यानी कि हर सब्जेक्ट का अलग-अलग पेजेस बनाने हैं और उसको एक फ़ाइल में करके अपने रिस्पेक्टिव टीचर्स को जमा करना है अपने स्कूल में जाके। फिर वो एक हफ्ते के अंदर इसको चेक करेंगे और इसको बोर्ड के पास अपना मार्क्स भर के टीचर्स अपना आ, दे देंगे। तो ये हर महीने होने वाला है, तो इसीलिए आप हर महीने आ, मेरे वीडियो का इंतज़ार ज़रूर करना। तो ये है हमारा इंग्लिश का assignment. इसमें सबसे पहले हमको अनसीन सीन पैसेज दिया हुआ है। एक्चुअली देखिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। Read the following passage and answer the questions that follow, यानी नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर हमें लिखने हैं। पहले हम पैसेज पढ़ लेते हैं। Two and half hours later they found themselves at a tiny dusty railway station, यानी कि दो घंटे, दो और आधे घंटे बाद उन्होंने अपने आप को एक बहुत ही छोटे से और धूल भरे रेलवे स्टेशन में पाया। आपको याद होगा ये हमारे पहले चैप्टर का
पैसेज है जिसका नाम है, लेसन का नाम है पेट्रियटिज्म। इसका मैंने वीडियो बना कर रखा हुआ है, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आप इसे देखना चाहें तो आई बटन में मैंने इसका लिंक दिया हुआ है, ऊपर देखिए आई बटन को क्लिक करेंगे तो आपको ये चैप्टर मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी इसका प्लेलिस्ट में दिया हुआ है। बहुत अच्छे से इसका मैंने डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, एक्सप्लेन किया हुआ है, आप उसमें देख सकते हैं। तो चलिए एक बार फिर से शुरू करते हैं। They got down and stepped outside, वो नीचे उतरे और बाहर जाकर देखे। A large well built man wearing a white dhoti and kurta, एक बहुत ही लंबे चौड़े व्यक्ति जो कि धोती और कुर्ता पहने हुए थे, स्पोर्टिंग अ ह्यूज टर्बन, बहुत बड़ा सा पगड़ी लगाया हुआ था उन्होंने सर में। Greeted them with folded hands, उनको बहुत ही अच्छे से अभिवादन किया अपने हाथ जोड़कर। यहाँ पे थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, आप देखिएगा मैन लिखा है, एम ई एन मैन, यहाँ पे एम ए एन आएगा और यहाँ पे ह्यूज टर्बन होना चाहिए, यहाँ पे एच यू जी ई होना चाहिए स्पेलिंग, यहाँ पे स्पेलिंग रॉन्ग लिखा है, वो मिसप्रिंट हो गया है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। He led them to a bullock cart, वो उन्हें एक बुलक कार्ट तक लेके गए, यानी कि बैलगाड़ी। And much to Ajit's delight lifted, और अजीत को बहुत ही अच्छे से उठाकर उसमें बिठा दिया। And placed him on the cart, उसमें बिठा दिया। The cart trundled on for almost an hour, का कार्ट जो है यानी कि बैलगाड़ी जो कि ट्रंडल कर रही थी, ट्रंडल का मतलब होता है धीरे धीरे लुढ़कते लुढ़कते भारी भारी कदमों से चलना। तो धीरे धीरे एक घंटे में फाइनली रीच द विलेज, वो गांव पहुंच गए। They alighted in front of a large brick house. अब अलाइटेड का मतलब होता है रुकना या उतरना या नीचे जाना। तो यहाँ पे वो बहुत ही बड़े घर यानी कि जो ब्रिक से बना था, ईंटे से बने घर के सामने वो रुके। An elderly man and women come out, एक बूढ़ा व्यक्ति और उनकी पत्नी यानी कि बूढ़ी महिला बाहर आए। ग्रीटिंग नाना जी, नाना जी को बहुत ही अभिवादन किया। And fussing over the kids, और बच्चों को थोड़े अजीब नज़रों से देखने लगे। They spoke in a dialect, dialect का मतलब होता है जो भाषा होती है, बोली, जो लोकल लैंग्वेज होता है, यानी कि हमारे जो आसपास की बोली होती है उसे डायलेक्ट कहते हैं। तो वो ऐसी भाषा में बात कर रहे थे। Naina and Ajit found difficult to understand, Naina और अजीत उसे समझ नहीं पा रहे थे उस बोली को।
चलिए अब हमने पैसेज तो पढ़ लिया, समझ भी लिया, अब इसे क्वेश्चंस को समझते हैं। Describe the man who greeted them at the station. Station में जो व्यक्ति उनका अभिवादन करने आया था उसके बारे में हमें व्याख्या करना है, डिस्क्रिप्शन देना है। तो पहला सेंटेंस देखते हैं, ही वॉज डैश, वो था, वो क्या था। तो हमने जब सेकंड लाइन में देखिए आप, a large well built man, है ना, एक लंबा चौड़ा व्यक्ति। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं he was a large well built man. फिर सेकंड देखते हैं ही वॉज वेयरिंग, अब उसने क्या पहना हुआ था। थर्ड लाइन में देखिए he was wearing a white dhoti and kurta. उसके बाद थर्ड वाला देखिए ही डैश हेड, अब हेड पे उसने क्या पहना हुआ था, तो हेड में उसने टर्बन पहना हुआ था। देखिए ह्यूज टर्बन लिखा है ना, टर्बन का मतलब होता है पगड़ी। He had, he was wearing a huge turban on his head. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखिए ही डैश हैंड्स, अब ये वाला देखिए आपको फोर्थ लाइन में मिलेगा कि he greeted them with folded hands, है ना, उनका अभिवादन किया अपने दोनों हाथों को जोड़कर। Next question, find the meaning of the words from the dictionary and make a sentence of your own for each of them. यानी कि ये नीचे दिए गए शब्दों का मतलब आप डिक्शनरी से ढूंढिए और उसका मतलब ढूंढकर अपने सेंटेंस में उसका यूज़ करिए। तो यहाँ पे पहला दिया है ट्रंडल्ड। तो ट्रंडल्ड को जब आप डिक्शनरी में ढूंढेंगे, ये मैं बता दे रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप डिक्शनरी में जाके एक बार देखेंगे, नहीं, आप डिक्शनरी में देखे जाके ज़रूर देखेंगे। तो यहाँ पे ट्रंडल का मतलब होता है घड़घड़ाते हुए भारी कदमों से चलना। अब देखिए, आप तो सब गांव में देखे ही होंगे कैसे चलती है बैलगाड़ी, घड़ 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 करके धीरे धीरे चलती है ना घड़घड़ाते हुए जमी रास्ते पर, तो उसी को ट्रंडल करना बोलते हैं। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे, सबसे पहले तो आप देखिए पैसेज में इसका सेंटेंस में यूज़ दिया हुआ है। The cart trundled on for almost an hour till they finally reach the village. देखिए ट्रंडल लिखा है ना कि जो बैलगाड़ी थी वो धीरे धीरे एक घंटे में गांव तक जा के पहुंची। नेक्स्ट है डायलेक्ट। अब डायलेक्ट का मतलब मैंने बताया था कि स्थानीय भाषा या बोली। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि they spoke in a dialect which Naina and Ajit found difficult to understand, यानी कि वो ऐसी भाषा में बात कर रहे थे जिसे नैना और अजीत नहीं समझ पा रहे थे, उन्हें समझने में बहुत मुश्किल हो रही थी।
तो डायलेक्ट का मतलब भी आप समझ गए, इसको आप, अ, अपने सेंटेंस में यूज़ करिएगा। नेक्स्ट है अलाइटेड। अलाइटेड का मतलब भी मैंने बताया था आपको, उतरना या नीचे आना। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है they alighted in front of a large brick house, यानी कि वो बहुत बड़े से ईंटे के मकान के सामने आकर रुके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन आंसर। पहला है how can you show love for your country in this pandemic situation, यानी कि इस महामारी के समय में आप अपना देश प्रेम कैसे दिखाएंगे। हिंट में दिया हुआ है मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग, क्लीनलीनेस, यानी कि आप कैसे अपनी मातृ प्रेम को दिखाएंगे इस लॉकडाउन के पीरियड में जहां इतनी महामारी फैली हुई है। तो इसका आंसर क्या हो सकता है? देखिए इसका आंसर ऐसे लिख सकते हैं हम, हमको हिंट यूज़ करना है अपने आंसर में, है ना। तो हमको ये लिखना है कि हमको मास्क पहनना चाहिए, हमको सोशल डिस्टेंसिंग रखनी चाहिए। मास्क यानी सबको पता है मुखौटा, सोशल डिस्टेंसिंग यानी पता है सामाजिक दूरी, और क्लीनलीनेस का मतलब होता है स्वच्छता। तो हमें ये सब चीज़ें करके अपने देश को बचाना है, क्योंकि हम स्वस्थ रहेंगे तो बाकी लोग स्वस्थ रहेंगे और बाकी लोग स्वस्थ रहेंगे तो हमारा देश स्वस्थ रहेगा, और देश स्वस्थ रहेगा तो हम इसी तरीके से अपने देश सेवा कर सकते हैं। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? We can show our love for the country in this pandemic situation by wearing a mask. It is the easiest way to protect ourselves as well as others. We must take all the cleanliness measures and maintain social distan- distancing during COVID-19 situation.
और इसको मैंने थोड़ा सा इसमें वो भी कर दिया है। आ, इसमें आप कोटेशन या स्लोगन भी लिख सकते हैं, जैसे कि wearing a mask during a pandemic is an expression of patriotism, यानी कि मास्क पहनना इस महामारी के समय में यही एक देश प्रेम का एक्सप्रेशन है, यानी देश प्रेम का एक भाव है, है ना। तो ये सारे आंसर्स आपको लास्ट में मैं एक पीडीएफ फाइल करके दे दूंगी, आप देख सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the Indians who have received Nobel Prize and their category. Nobel Prize India में किसको किसको मिला है, कौन कौन से भारतीयों को मिला है और किस कैटेगरी में मिला है, किस विषय में मिला है। तो इसका आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको कि लिटरेचर में मिला था भाषा में 1913 में। उसके बाद सी वी रमन जी को मिला था फिजिक्स में उन्नीस नाइनटीन थर्टी में। फिर मदर टेरेसा जी को मिला था नोबेल प्राइज़ पीस के लिए, यानी शांति के लिए 1979 में। फिर मिला था अमर्त्य सेन जी को इकोनॉमिक्स में, यानी कि अर्थशास्त्र में इन 1998। फिर कैलाश सत्यार्थी जी को मिला था अगेन पीस में, यानी शांति के लिए 2014 में, 2014। अभी लेटेस्ट मिला है अभिजीत बैनर्जी को इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र में 2019 यानी 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है write two sentences one having an adverbial clause and the other must have an adjective phrase. यानी कि दो सेंटेंसेस लिखने हैं हमें अलग अलग, एक जिसमें कि एडवर्बियल क्लॉज वाला सेंटेंस लिखना है और एक सेंटेंस एडजेक्टिव फ्रेज वाला। तो इसका हमको पहला आंसर जिसमें कि एडवर्बियल क्लॉज हो। अब एडवर्बियल क्लॉज क्या होता है? क्लॉज तो मैंने पहले ही आपको बोला, बताया था। क्लॉज वाला मेरा लेसन देख लीजिएगा, आई बटन में मैं उसका लिंक डाल दे रही हूँ। यहाँ पे ऊपर आई बटन को क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा, उसमें आप क्लिक करके देख सकते हो उस वीडियो को। उस वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से क्लॉज समझाया है। क्लॉज ऐसा एक शब्दों का समूह होता है जिसमें वर्ब और सब्जेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। और एडवर्बियल क्लॉज यानी कि जिसमें एडवर्ब हो, है ना, जिसमें कि आपको आ, आ, किसी चीज़ के बारे में बहुत अच्छे से डिस्क्रिप्शन दे, उसको एडवर्बियल क्लॉज बोलेंगे, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं इसमें बता रही हूँ आपको, अनलेस यू रन फास्ट, जब तक कि आप तेज़ नहीं दौड़ेंगे, you will miss the bus, आप बस को मिस कर देंगे, यानी आप बस को नहीं पकड़ पाएंगे। तो यहाँ पे अनलेस यू रन फास्ट, है ना, ये अनलेस से जो शुरू हुआ है ये एडवर्बियल क्लॉज है। और दूसरा हमको सेंटेंस लिखना है एडजेक्टिव फ्रेज। तो एडजेक्टिव क्या होता है? एडजेक्टिव होता है विशेषण, है ना, और फ्रेज क्या होता है? फ्रेज होता है शब्दों का समूह। तो हमको ऐसा शब्दों का समूह ढूंढना है जिसमें कि विशेषण हो। तो हमको ऐसा सब, ऐसा सेंटेंस ढूंढ के लिखना है। तो देखिए, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर आपको बता रही हूँ, my brother is older than me. अब इसमें ओल्डर देन मी क्या है? ये शब्दों का समूह है, यानी कि फ्रेज है, और ओल्डर क्या हुआ? एडजेक्टिव है। तो एडजेक्टिव के साथ और भी शब्द मिले हुए हैं, ओल्डर देन मी यानी मुझसे बड़ा है, तो ये जो है ओल्डर देन मी, ये हो गया आपका एडजेक्टिव फ्रेज। ये मैंने फ्रेज और क्लॉज बहुत अच्छे से समझाया हुआ है अपने वीडियो में, आप ज़रूर देखें उसको, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन में, थोड़ा ग्रामर वाला क्वेश्चन है, डू एज डायरेक्टेड में। तो इसमें देखिए पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, I reach the station full stop I will call you. अब ये दोनों सेंटेंस को ज्वाइन करना है व्हेन लगाकर। तो इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पे रीच्ड नहीं आएगा, रीच आएगा। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, आई <clears throat> दो तरीके से लिख सकते हैं, when I reach the station comma I will call you, जब मैं स्टेशन पहुंचूंगा मैं तुम्हें कॉल करूंगा, या फिर आई विल कॉल यू, मैं तुम्हें कॉल करूंगा comma when I reach the station, जब मैं स्टेशन पहुंचूंगा। तो दो तरीके से लिख सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, opening the door he went out.
अब इसमें देखिए, इसको दो सेंटेंस बनाना है, दो अलग-अलग सेंटेंस बनाना है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? पहला सेंटेंस हो जाएगा ओपन द डोर और दूसरा सेंटेंस हो जाएगा ही वेंट आउट। यहाँ पे ओपनिंग द डोर नहीं लिखेंगे पहले सेंटेंस में, अगर ऐसे लिखेंगे तो वो सेंटेंस अधूरा हो जाएगा, है ना। वो, वो अधूरा इसलिए होगा क्योंकि उसका पूरा मीनिंग नहीं बन रहा है। तो ओपन द डोर लिखेंगे पहला सेंटेंस और दूसरा sentence he went out. Next question है food, pencil, hope, mistake, which determiner, which determiner little और few will you use for these nouns. ये जो नाउन्स दिए हुए हैं फूड, पेंसिल, होप, मिस्टेक, इसके लिए आप कौन सा डिटर्मिनर यूज़ करेंगे? लिटिल यूज़ करेंगे कि फ्यू यूज़ करेंगे? इसके लिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि लिटिल कहाँ यूज़ करते हैं और फ्यू कहाँ यूज़ करते हैं। तो लिटिल हम, अ, जो हम अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ यूज़ करते हैं, यानी कि जिसको हम काउंट नहीं कर सकते, है ना, जिसको हम ये भी बोल सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन यानी जो, अ, नाउन, अ, को हम देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, उन चीज़ों को हम अनकाउंटेबल या एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। उसके साथ लिटिल यूज़ होता है। और बाकी जो फ्यू है, फ्यू काउंटेबल नाउन, काउंटेबल और प्लूरल नाउन के साथ यूज़ होता है। तो देखिए फूड, फूड जो है वो खाना है, खाना को आप गिन नहीं सकते, खाना कई तरीके का होता है, है ना। खाना बहुत सारा वैरायटी मिलकर खाना होता है, तो खाने को हम ऐसे हाथ से नहीं गिन सकते, ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके लिए हम लिटिल यूज़ करेंगे। वैसे ही पेंसिल, अब पेंसिल को हम गिन सकते हैं इसलिए इसके लिए फ्यू यूज़ होगा क्योंकि ये काउंटेबल नाउन है। वैसे ही होप, होप यानी क्या होता है? आशा। आशा क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जिसको कि हम देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, इसीलिए अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके साथ हम लिटिल यूज़ करेंगे। फिर आता है मिस्टेक। अब मिस्टेक का मतलब होता है गलती, तो गलती तो गिन सकते हैं ना, एक गलती, दो गलती, तीन गलती, तो ये काउंटेबल नाउन हुआ, तो इसके साथ हम फ्यू यूज़ करेंगे। आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे, अच्छा अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे और अपने टीचर को सबमिट करेंगे। आई होप कि आपको बहुत अच्छे नंबर्स मिलेंगे। और अब लास्ट आते हैं हम लेटर में। ये एक इनफॉर्मल लेटर है जो कि आपको लिखनी है। चलिए इसको भी समझ लेते हैं। You are Anuj Anju residing at A sixty three Avanti Vihar Raipur, यानी कि आप अनुज है या फिर अंजू है और A sixty three Avanti Vihar Raipur में रहते हैं। Write a letter to your friend, अपने दोस्त के पास एक लेटर लिखिए, टेलिंग हिम हर अबाउट, उनको ये बताते हुए how you spend your days during lockdown, आपने अपना समय कैसे बिता रहे हैं लॉकडाउन के दौरान। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं, समझ लेते हैं।
देखिए, इनफॉर्मल लेटर में सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में एड्रेस आता है, तो एड्रेस तो हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है ए सिक्सटी थ्री अवंती विहार रायपुर। और उसके बाद डेट लिखना होता है, तो हमको आप जिस दिन लेटर लिखते हैं उस दिन का डेट लिख सकते हैं। मैंने फर्स्ट अक्टूबर 2020 लिखा है और इसी पैटर्न में लिखना है फर्स्ट अक्टूबर 2020, ऐसा नहीं कि वन टेन ट्वेंटी ट्वेंटी ऐसे नहीं लिखना है। उसके बाद डियर फ्रेंड, है ना, अपने फ्रेंड को लिखेंगे तो dear friend, I hope all is well at your place. देखिए, इनफॉर्मल लेटर में फर्स्ट सेंटेंस आप बिल्कुल ऐसे ही लिख सकते हैं हमेशा कि I hope all is well at your place, यानी आपके वहाँ पे सब कुशल पूर्वक है, ये ऐसा तो हम लिखते ही हैं। Hope you are spending quality time with your family, यानी कि आप अपने फैमिली के साथ बहुत ही अच्छा समय बिता रहे होंगे, ऐसी आशा करता हूँ। But I know you are home quarantine, मुझे पता है कि तुम घर में बंद हो। It might be little boring, ये थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है, but for health it is must, लेकिन स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है। I am sure you are maintaining social distancing and also using mask, है ना, आप सोशल डिस्टेंसिंग यानी कि सामाजिक दूरी मान रहे होंगे और आ, मास्क भी लगा रहे होंगे, इसकी मुझे पूरी आशा है। I am also taking all the preventive measures, मैं भी सारे प्रिवेंटिव मेजर्स यानी कि बचाव के सारे रास्ते अपना रहा हूँ। And following all the rules for safety, और सुरक्षित रहने के लिए सारे रूल्स को फॉलो कर रहा हूँ। I have started playing indoor games, मैं घर पर घर के अंदर खेलने वाली खेल खेलना शुरू कर दिया है मैंने। And enjoying my leisure time, और मेरा जो खाली समय है वो मैं परसुइंग माई हॉबीज़, अपने हॉबीज़ को पूरा करने में बिता रहा हूँ। My mother prepare delicious recipes, मेरी माँ मुझे बहुत ही अच्छा अच्छा खाना बना के खिला रही है। And I helped help her in cooking, और मैं उन्हें खाना बनाने में बहुत मदद करता हूँ। We both enjoy the cooking time, हम दोनों ही खाना बनाने का समय बहुत ही अच्छे से एंजॉय करते हैं। I also started yoga with my father, मैंने अपने पिता के साथ योगा करना शुरू किया है। We spend a lot of time with my mother, और हम दोनों मिलकर ही मेरी माता के साथ बहुत ज़्यादा समय बिताते हैं। I just await of the day, मैं उस दिन का इंतज़ार कर रहा हूँ जिस दिन वैक्सीन यानी कि टीका बनकर तैयार हो जाएगा, ताकि हम बाहर कहीं पे भी अच्छे से फ्री होके घूम सके। You will also share some of your feeling, तुम भी अपनी जो फीलिंग है उसको मेरे साथ शेयर करो। As how are you spending time nowadays, कि अभी तुम कैसे अपना दिन बिता रहे हो। योर लविंग अनुज या फिर अंजू, दोनों में से कोई भी एक नाम लिख सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में दोनों ही नाम दिया हुआ है तो दोनों में से कोई भी एक नाम लिखना है, दोनों नहीं लिखना है, मैंने ऑप्शन के लिए दोनों लिख दिया है।
तो बच्चों ये रहा पूरा इंग्लिश का असाइनमेंट का आंसर्स। मैंने सारे एक साथ यहाँ पे अटैच कर दिए हैं, आप देख सकते हो। तो बच्चों अब मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये सारे आंसर समझ आ गए होंगे और समझ के ही लिखना, कॉपी नहीं करना, है ना, समझ के लिखना बहुत ज़रूरी है। ये आपका पहला असाइनमेंट था, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा हेल्प कर दी। अब नेक्स्ट मंथ फिर से असाइनमेंट आने वाला है, तो उसमें भी मैं आपकी पूरी मदद करूँगी, तो इसके लिए आप बेफिक्र रहिए। और हाँ, पढ़ाई तो करना ही है, पढ़ाई करते रहिए। लॉकडाउन में अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए, घर पर ही रहिए। और हाँ, आ, मेरे जितने सब्सक्राइबर्स हैं उनको मैं थैंक यू बोलना चाहती हूँ और तहे दिल से शुक्रिया कि मेरी इतनी प्यारी छोटी सी फैमिली बन गई। इस फैमिली को और बड़ा करे और शेयर करे videos. Thank you so much.